तो student free record maintain हम कैसे करते हैं ये हमने एक format create किया हुआ है इसको हम कैसे बनाएंगे साथी साथ इसको हम कैसे use करेंगे जानेंगे इस वीडियो के अंदर सबसे पहले यहाँ पर हम serial number लिखेंगे इसके बाद name role number अभी मैं यहाँ पर ये सिर्फ तीन चीज़े ही डाल रहा हूँ अगर आप कोई और specific record रखना चाते हैं जैसे father's name, address और phone number तो उनको भी आप यहाँ पर आगे add कर सकते हैं इसके बाद यहाँ पर हम लेखेंगे monthly fees यहाँ पर हम month लेख लेते हैं April, May अब इसको हम यहाँ से आगे drag कर लेंगे March आने तक इसको हम आगे drag करेंगे यह एक month हमारा फालतु आ गया है इसको हम delete कर देते हैं अब इसके बाद इनको हम select कर लेते हैं इनको हम resize कर लेंगे तो यह सारे months हमारे एक size के अंदर हो गए हैं अब इसके बाद next हम लिखेंगे paid months, और pending months, last हमारा हो जाएगा total received, और balance, तो ये हमारी headings हो गई हैं, अब हम आ जाते हैं serial number के अंदर, यहाँ पर हम serial number टाइप कर लेंगे, इसके बाद next हमारा है student name, जो हमारे students हैं, उनके नाम हम यहाँ पर लिख लेंगे, next हमारा है student role number, तो role number को भी यहाँ पर हम लिख लेंगे, इसके बाद student monthly fees, students की monthly fees हम यहाँ पर बता देंगे, इसके बाद हम आ जाते हैं paid months के अंदर, यहाँ पर हम एक formula type करेंगे, formula है हमारा, equal, count if, bracket, अब हमको बतानी है range, range हो जाएगी हमारी, April month से लेके, March month तक, तो इसको हम select कर लेंगे, कॉमा लगाएंगे, type करेंगे true, bracket close करेंगे और enter press करेंगे, इसके बाद हम यहाँ पर आ जाएंगे, यहाँ पर भी हम same formula type करेंगे, equal, count if, bracket, range को हम select करेंगे, range हो जाएगी हमारी, April month से लेके, March month तक, कॉमा लगाएंगे, अब यहाँ पर हम type करेंगे false, bracket close करेंगे और enter press करेंगे, तो यह दोनों formula हो गए हमारे, यहाँ पर हमारे count होंगे paid months, और यहाँ पर हमारे count होंगे pending months, अभी यह work कैसे करेंगे, इनको हम आगे जानेंगे, अब हम यहाँ पर आ जाते हैं, यहाँ पर हम total received amount निकालेंगे, और यहाँ पर balance amount, तो received amount निकालने के लिए, यहाँ पर हम formula type करेंगे, equal monthly fees, इसको हम select करेंगे, multiply का sign लगाएंगे, इसको हम multiply करेंगे, paid month से, तो इसको हम select कर लेंगे, enter repress करेंगे, ऐसे ही हम balance amount निकालेंगे, equal monthly fees, इसको हम select कर लेते हैं, अब इसको हम multiply करेंगे, pending month से enter press करेंगे तो ये formula हो गया हमारा balance निकालने के लिए अब यहाँ पर हम इसकी थोड़ी सी formatting कर लेते हैं इनको हम select कर लेंगे यहाँ से इनकी alignment center कर लेंगे इसके बाद यहाँ पर click करके इनको हम board कर लेंगे यहाँ से color आप अपने हैसाब से select कर लेंगे अब इसके बाद हम first row के उपर कहीं भी click करेंगे mouse से right click करेंगे और यहाँ पर हम select करेंगे insert one row above एक new row हमारी add हो जाएगी अब तीन बार F4 की हम press करेंगे तो तीन और new rows add हो जाएगी अब यहाँ से cells को हम select करेंगे और यहाँ तक हम select कर लेंगे इसके बाद यहाँ पर click करेंगे और इनको हम merge कर लेंगे यहाँ पर हम लिखेंगे student fair record इसको हम board कर लेते हैं और इसका size यहाँ पर हम बड़ा लेते हैं color अब जैसा चाहें उसको आप अपने हिसाब से यहाँ पर select कर लेंगे इसके बाद यहाँ पर इन दो cells को हम select करेंगे और इनको भी यहाँ पर click करकर हम merge कर लेंगे यहाँ पर हम लिखेंगे session इसके बाद इनको भी हम select करेंगे इनको हम merge कर लेंगे जो भी हमारा current session चल रहा होगा उसको हम यहाँ पर type कर लेंगे formatting यहां से मैं copy कर लेता हूँ और इस same formatting को यहां पर मैं apply कर देता हूँ अब हम यहां पर आ जाएंगे यहां से हम select करना star करेंगे और जितने हमारे student हैं वहाँ तक इसको हम select कर लेंगे अब हम click करेंगे insert के उपर यहां पर हम select कर लेंगे tick box तो अब हम यहाँ पर देख सकते हैं कि जितने हमारे months हैं उन सभी months के अंदर blank box आ गए हैं अब यह sheet work कैसे करेगी उसको समझ देते हैं सबसे पहले जो हमने formulas लगाए थे उनको हम नीचे तक drag कर लेंगे इसके बाद अब जो हमारे blank boxes हैं जैसे जो हमारा first student है अभी हम April month के अंदर इसको हम tick करते हैं इसको हम tick कर रहे हैं यानि fees हमको receive हो चुकी है तो जैसे ही यहाँ पर हम tick करेंगे तो paid month के अंदर हमारा one आ गया है यानि एक month की fees हमको receive हो चुकी है pending month के अंदर अगर हम देखेंगे तो यहाँ पर हमारा 11 आ रहा है टोटल अमाउंट रिशीव के अंदर हमारा पच्चिस सो आ गया बाकी जो बैलेंस बचा वो हमको यहां पर शो हो रहा है तो अब आगे जैसे जैसे जिन स्टूटेंट की फीस हमको रिशीव होती जाएगी उनके आगे हम यहां पर टिक करते जाएंगे इसके एसाब से हमारा रिशीव डामाउंट और बैलेंस अमाउंट निकल कर आ जाएगा तो यहां पर हमने जाना कि कैसे हम स्टूटेंट फी रिकॉर्ड मेंटेन कर सकते हैं इसको आप सेक्शन के एसाब से और क्लासिस के एसाब से मेंटेन कर सकते हैं यहाँ पर हम माउस से right click करेंगे और duplicate को हम select कर लेंगे इस sheet की duplicate copy हमारी create हो जाएगी यहाँ पर double click करेंगे और यहाँ पर हम class बता देंगे कि किस class के लिए इस sheet को हम create कर रहे हैं हम चाहें तो यहाँ पर भी इसको हम बता सकते हैं इसके बाद अब एक final चीज और एक optional चीज अगर आप करना चाहें तो कर सकते हैं वो आपकी मर्जी रहेगी यहाँ पर हम लिख लेते हैं total student यहाँ पर लिख लेते हैं total amount received और यहाँ पर लिख लेते हैं total pending amount यहाँ पर हम formula लगाएंगे equal count a bracket roll number वाले पूरे column को हम select कर लेंगे तो यहाँ पर हम click करेंगे और control, shift और down की को हम press करेंगे पूरा column हमारा select हो जाएगा bracket close करेंगे और enter प्रेस करेंगे total number of student हमारे यहाँ पर निकल कर आ जाएंगे इसके बाद यहाँ पर आ जाते हैं यहाँ पर हम formula टाइप करेंगे equal sum bracket यहाँ पर हम total received वाले column को select कर लेंगे bracket close करेंगे और enter प्रेस करेंगे तो जो भी amount हमको receive होगा उसका total यहाँ पर निकल कर आ जाएगा सेम ऐसा ही pending month के लिए भी कर लेंगे formula हम टाइप करेंगे equal sum bracket यहाँ पर हम balance वाले column को select कर लेंगे bracket close करेंगे और enter प्रेस करेंगे तो balance वाले column का हमारा total निकल कर आ जाएगा यह हमारा optional काम है अगर आप इसको करना चाहें तो कर सकते हैं नहीं तो इसकी कोई ऐसी खास जरूरत नहीं है